हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग क्लास बारह Physics में most very very important MCQ question answer को पढ़ेंगे, जो आपके JAC BOARD CLASS-12th Term-1 Exam 8 April 2022 के लिए वरदान साबित होगी। तो चलिए अभी हम लोग क्लास बारह Physics में पैंतीस में पैंतीस, थर्टी फाइव में थर्टी फाइव लाने का तैयारी करते हैं। यानी अभी हम लोग क्लास बारह Physics में चैप्टर दो करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से most very very important objective question answer को पढ़ेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर एक से, क्वेश्चन नंबर एक, एक निश्चित तार की लंबाई और त्रिज्या को एक साथ दो गुना कर दिया जाता है तो विशिष्ट प्रतिरोध अपरिवर्तित रहेगा। विशिष्ट प्रतिरोध यानी प्रतिरोधकता में कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि किसी तार की लंबाई और त्रिज्या पर विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर नहीं करता है। इसीलिए लंबाई और त्रिज्या को दो गुना कर दें, चाहे तीन गुना कर दें, चाहे आधा कर दें, विशिष्ट प्रतिरोध यानी प्रतिरोधकता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यानी एक का सही उत्तर सी होगा, अपरिवर्तित रहेगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो को देखिए, इलेक्ट्रॉन का निम्न में से कौन सा वेग चालक के माध्यम से धारा निर्धारित करता है? दो का सही उत्तर ए होगा, केवल अपवाह वेग, केवल अपवाह वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी। याद रखिएगा, किसी विद्युत धारा परिपथ में जो इलेक्ट्रॉन गति करता है जिससे धारा प्रवाहित होती है, तो इलेक्ट्रॉन के वेग को ड्रिफ्ट वेलोसिटी यानी अपवाह वेग, संवहन वेग कहते हैं। दो का सही उत्तर ए होगा, ए। आगे देखिए सवाल नंबर तीन, आगे क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, जर्मेनियम को 50 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाता है तो प्रतिरोध का मान। देखिए जर्मेनियम को 50 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करेंगे तो प्रतिरोध का मान क्या होगा? चूंकि जर्मेनियम एक अर्धचालक है और अर्धचालक का ताप घटाने पर उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है। अर्धचालक का ताप घटाएंगे, 50 से 20 करेंगे तो प्रतिरोध का मान बढ़ जाएगा। तीन का सही उत्तर बी होगा, तीन का सही उत्तर बी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार, प्रतिरोधों को मापने के अन्य तरीकों की तुलना में व्हीटस्टोन ब्रिज अधिक सटीक क्यों है? क्योंकि यह शून्य विधि है, यह शून्य विक्षेप विधि पर कार्य करता है। याद रखिएगा, प्रतिरोधों को मापने के अन्य तरीकों की तुलना में व्हीटस्टोन ब्रिज अधिक सुग्राही, अधिक सटीक इसीलिए माना जाता है क्योंकि यह शून्य विक्षेप विधि पर काम करता है। चार का सही उत्तर डी होगा, चार का सही उत्तर डी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, ओमीय चालक के लिए अपवाह वेग वीडी और उस पर लागू विद्युत क्षेत्र ई संबंधित होता है। याद रखिएगा, किसी ओमीय चालक के लिए अपवाह वेग वीडी और विद्युत क्षेत्र ई में संबंध होता है। वीडी समानुपाती ई, वीडी समानुपाती होता है ई का, अपवाह वेग समानुपाती होता है विद्युत क्षेत्र का। पाँच का सही उत्तर सी होगा, वीडी समानुपाती ई। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः देखिए, निम्न में से किस स्थिति में व्हीटस्टोन ब्रिज के चारों प्रतिरोध संतुलन की अवस्था में होगा? जब चारों प्रतिरोध का मान बराबर होगा, जब चारों प्रतिरोध का मान क्या होगा? बराबर होगा। व्हीटस्टोन ब्रिज में चारों प्रतिरोध संतुलन की अवस्था में तब होता है जब P बराबर Q बराबर R बराबर S होता है। चारों प्रतिरोध P Q R S का मान बराबर होता है, तब इसको अधिक सुग्राही भी कहते हैं। याद रखिएगा, व्हीटस्टोन ब्रिज में जब चारों प्रतिरोध का मान इक्वल हो जाता है तो उसको सबसे अधिक सुग्राही कहते हैं। छः का सही उत्तर ए होगा, ए, P बराबर Q बराबर R बराबर S। आगे देखिए question number seven, question number seven देखिए, एक बाहरी प्रतिरोध कैपिटल आर आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are के एक सेल से जुड़ा है, परिपथ में धारा अधिकतम होगी जब, जब कैपिटल आर बाहरी प्रतिरोध का मान जीरो होगा। याद रखिएगा, परिपथ में धारा का मान अधिकतम तब होगा जब सेल में जुड़ा बाहरी प्रतिरोध कैपिटल आर का मान जीरो होगा। सात का सही उत्तर डी होगा, सात का सही उत्तर डी। आगे देखिए question number eight, question number eight को देखिए, प्रतिरोधों के कौन से क्रम संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोधक के लिए विभवांतर का मान एक समान होता है? प्रतिरोधों का कौन सा संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोधक के लिए विभवांतर यानी पोटेंशियल का मान इक्वल रहता है? तो समांतर क्रम संयोजन में, पार्श्व क्रम संयोजन में, पैरेलल, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। आठ का सही उत्तर बी होगा, आठ का सही उत्तर बी। समांतर क्रम में विभवांतर प्रत्येक प्रतिरोधक के लिए समान रहता है और श्रेणी क्रम में धारा प्रत्येक प्रतिरोधक के लिए समान रहता है। श्रेणी क्रम में धारा और समांतर क्रम में विभवांतर, याद रखिएगा। आठ का सही उत्तर बी होगा, बी।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, एन सेल के समांतर क्रम संयोजन में हम प्राप्त करते हैं अधिक विद्युत धारा। एन सेल के समांतर क्रम संयोजन में हम प्राप्त करते हैं अधिक विद्युत धारा। नौ का सही उत्तर बी होगा, नौ का सही उत्तर बी होगा। आगे देखिए question number ten, question number दस देखिए, मिश्र धातु मैग्नीन की प्रतिरोधकता है तापमान से लगभग स्वतंत्र। मिश्र धातु मैग्नीन की प्रतिरोधकता तापमान से लगभग स्वतंत्र होती है। दस का सही उत्तर ए होगा, दस का सही उत्तर ए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर देखिए इलेवन, उस पदार्थ का नाम बताइए जो तापमान में वृद्धि के साथ कम प्रतिरोध देता है। देखिए तापमान में वृद्धि के साथ कम प्रतिरोध देता है अर्धचालक, तो यहाँ पर ऑप्शन सी सिलिकॉन एक अर्धचालक है। ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, गैर ओमिक प्रतिरोध का उदाहरण है डायोड। ठीक है, गैर ओमिक प्रतिरोध का उदाहरण है डायोड। बारह का सही उत्तर डी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टीन, किरचॉफ के लूप नियम को कहते हैं। किरचॉफ के लूप नियम को विभव नियम कहते हैं। किरचॉफ के दूसरे नियम को लूप नियम, विभव नियम, बंद परिपथ का नियम कहते हैं। तेरह का सही उत्तर सी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक तार पी समान सामग्री वाले तार क्यू के व्यास का आधा और लंबाई का आधा है। पी एंड क्यू के प्रतिरोधों का अनुपात होगा दो अनुपात एक। चौदह का सही उत्तर बी होगा दो अनुपात एक। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किसी चालक के पदार्थ की प्रतिरोधकता निर्भर करती है केवल तापमान पर, केवल पदार्थ की प्रकृति पर। पंद्रह का सही उत्तर सी होगा। याद रखिएगा, किसी चालक पदार्थ की प्रतिरोधकता तापमान पर, पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करती है, न कि लंबाई पर और क्षेत्रफल पर। पंद्रह का सही उत्तर सी होगा, तापमान पर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, यदि एन सेल जिनमें प्रत्येक विद्युत वाहक बल कैपिटल ई और आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर है जो समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, तो कुल विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध होगा ऑप्शन डी ई और आर बटे एन, ई और आर बटे एन। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, व्हीटस्टोन ब्रिज में यदि बैटरी और गैल्वेनोमीटर को आपस में बदल दिया जाए तो गैल्वेनोमीटर में विक्षेपण नहीं बदलेगा। व्हीटस्टोन ब्रिज में यदि बैटरी और गैल्वेनोमीटर को आपस में चेंज कर देंगे जगह को, तो गैल्वेनोमीटर में विक्षेपण नहीं बदलेगा, वही रहेगा। सत्रह का सही उत्तर सी, नहीं बदलेगा, वही रहेगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, तांबे के पतले तार की तुलना में तांबे की छड़ का विशिष्ट प्रतिरोध होगा वही, कोई परिवर्तन नहीं होगा। चाहे तांबा का कोई पतला तार हो, चाहे तांबा का एक मोटा छड़ हो, विशिष्ट प्रतिरोध लंबाई, मोटाई, चौड़ाई, आयतन, क्षेत्रफल पर डिपेंड नहीं करता है। इसीलिए चाहे तांबे का तार पतला हो, चाहे तांबे का मोटा छड़ हो, विशिष्ट प्रतिरोध यानी प्रतिरोधकता में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अठारह का सही उत्तर वही होगा, वही ऑप्शन सी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी का मात्रक होगा, कंडक्टिविटी का मात्रक होगा साइमन प्रति मीटर, यानी प्रति ओम प्रति मीटर मतलब साइमन प्रति मीटर। उन्नीस का सही उत्तर डी होगा, नाइनटीन का सही उत्तर डी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, विद्युत वाहक बल का विमीय सूत्र होगा। विद्युत वाहक बल का विमीय सूत्र होगा जो विभव का होता है, यानी ऑप्शन ए एम एल पर पावर टू, टी पर पावर माइनस थ्री और एक का पावर माइनस वन। ट्वेंटी नंबर सवाल का सही उत्तर ए होगा। विद्युत वाहक बल और विभव का मात्रक एवं विमीय सूत्र दोनों सेम होता है, बराबर होता है। ट्वेंटी का सही उत्तर ए होगा। आगे देखिए ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन को देखिए, ओम का नियम तब मान्य होता है जब चालक का तापमान होता है स्थिर। ओम का नियम तब लागू होता है जब चालक का तापमान स्थिर होता है। हम लोग बोलते हैं ना, नियत ताप पर, स्थिर ताप पर किसी चालक के दोनों सिरों के बीच का विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। यानी नियत ताप पर ओम का नियम लगेगा, नियत ताप पर, स्थिर ताप पर, तो तापमान क्या होगा, स्थिर होगा, कांस्टेंट होगा। ट्वेंटी वन का सही उत्तर डी होगा, डी। आगे देखिए ट्वेंटी टू, ओम के नियम का पालन किया जाता है चालक द्वारा। ओम का नियम केवल चालकों द्वारा लागू होता है, चालकों द्वारा पालन किया जाता है। याद रखिएगा, ओम का नियम केवल धातु पर, चालक पर लगता है। ट्वेंटी टू का सही उत्तर ए होगा, ए। आगे देखिए ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री देखिए तेईस, किस पदार्थ की विद्युत चालकता सबसे अधिक होती है? चांदी। चांदी में विद्युत धारा का चालन बहुत आसानी से होता है, इसीलिए चांदी की विद्युत चालकता सबसे अधिक होती है। 23 का सही उत्तर डी होगा, डी। आगे देखिए 24, किरचॉफ का प्रथम नियम किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है? आवेश। किरचॉफ का प्रथम नियम यानी बिंदु नियम, संधि नियम, पॉइंट रूल, जंक्शन रूल, आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित होता है। 24 का सही उत्तर बी होगा, बी। आगे देखिए 25, 25 देखिए, किरचॉफ का द्वितीय नियम किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है? किरचॉफ का द्वितीय नियम, लूप नियम, विभव नियम, बंद परिपथ का नियम, जो बोलिएगा बोलिए, ऊर्जा संरक्षण पर आधारित होता है। ऊर्जा संरक्षण पर किरचॉफ का सेकंड नियम आधारित है। 25 का सही उत्तर ए होगा, 25 का ए। आगे देखिए 26, समांतर क्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध का मान घट जाता है, श्रेणी क्रम में बढ़ता है और समांतर क्रम में घट जाता है। 26 का सही उत्तर ए होगा। आगे देखिए 27, 27 को देखिए, कॉपर को 50 डिग्री से 20 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाता है तो प्रतिरोध का मान। देखिए कॉपर एक धातु है, तांबा एक धातु है, धातु मतलब चालक, चालक का जब ताप को घटा दिया जाता है तो प्रतिरोध भी घट जाता है, क्योंकि चालक का ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ता है, तो ताप कम कर देंगे प्रतिरोध घट जाएगा। 27 का सही उत्तर ए होगा, ए। आगे देखिए 28, 28 को देखिए, दिए गए विद्युत परिपथ में धारा आई का मान होगा। देखिए यह किरचॉफ के प्रथम नियम का एग्जाम्पल से लिया गया है। किरचॉफ का प्रथम नियम कहता है किसी विद्युत परिपथ के किसी भी संधि पर मिलने वाले समस्त धाराओं का बीजगणितीय जोड़ जीरो होता है, यानी किसी भी संधि पर जितने परिमाण की धारा प्रवेश करती है उतने परिमाण की धारा बाहर निकल जाती है। तो दिए गए विद्युत परिपथ में हमको धारा आई का मान बताना है। कैसे बताएंगे? देखिए आप पहले देखिए कौन-कौन धारा प्रवेश कर रहा है और कौन-कौन धारा निकल रही है। तो हम देख रहे हैं फिगर में दो और दो चार एम्पियर धारा प्रवेश कर रही है और एक एम्पियर एवं एक पॉइंट थ्री एम्पियर दोनों धारा निकल रही है। तो कितना प्रवेश कर रही है? चार एम्पियर। कितना निकल रही है? एक और एक पॉइंट थ्री यानी दो पॉइंट थ्री।
प्रवेश कर रही है चार, निकल रही है दो पॉइंट थ्री, तो कितना बच गया? बच गया एक पॉइंट सेवन, ठीक है। तो धारा आई का मान होगा एक पॉइंट सेवन, क्योंकि जितना प्रवेश करता है उतना निकलना भी चाहिए। प्रवेश कर रहा है चार, निकल रहा है दो पॉइंट थ्री, क्योंकि एक और एक पॉइंट थ्री को जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो पॉइंट थ्री, तो दो पॉइंट थ्री निकला, कितना बच गया, कितना नहीं निकला, तो एक पॉइंट सेवन नहीं निकला। चार में दो पॉइंट थ्री को माइनस कर देंगे, एक पॉइंट सेवन एम्पियर आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी एट का सही उत्तर होगा परिपथ में धारा का मान ऑप्शन ए एक दशमलव सात एम्पियर होगा। ट्वेंटी एट का ए होगा, ए। आगे देखिए ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन को देखिए, ट्वेंटी नाइन एक निश्चित तार के विद्युत परिपथ की लंबाई और त्रिज्या को एक साथ दो गुना कर दिया जाता है, तो जब एक निश्चित तार के विद्युत परिपथ की लंबाई और त्रिज्या को एक साथ दो गुना कर देंगे तो क्या होगा? तो प्रतिरोध आधा हो जाएगा, लेकिन विशिष्ट प्रतिरोध में कोई परिवर्तन नहीं होगा। याद रखिएगा, किसी तार की लंबाई और त्रिज्या पर विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर नहीं करता है। विशिष्ट प्रतिरोध यानी प्रतिरोधकता मतलब रो केवल पदार्थ की प्रकृति, पदार्थ यानी चालक या अर्धचालक के ताप पर डिपेंड करता है, न कि तार की लंबाई पर और त्रिज्या पर। इसीलिए जब किसी तार की लंबाई और त्रिज्या को एक साथ दो गुना कर देंगे तो प्रतिरोध आधा हो जाएगा, लेकिन विशिष्ट प्रतिरोध प्रतिरोधकता में कोई परिवर्तन नहीं होगा। उनतीस का सही आंसर बी होगा, प्रतिरोध आधा हो जाएगा और विशिष्ट प्रतिरोध अपरिवर्तित रहेगा। उनतीस का सही उत्तर बी। आगे देखिए अंतिम प्रश्न थर्टी, आगे देखिए लास्ट क्वेश्चन थर्टी, किरचॉफ के बिंदु नियम को कहते हैं। किरचॉफ के बिंदु नियम को संधि नियम कहते हैं। किरचॉफ के बिंदु नियम को संधि नियम भी कहते हैं। याद रखिएगा, किरचॉफ के बिंदु नियम यानी प्रथम नियम को संधि नियम जंक्शन रूल कहते हैं। थर्टी का सही उत्तर बी होगा, थर्टी का बी। तो चलिए अभी हम लोग क्लास बारह फिजिक्स में चैप्टर दो करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से most very very important thirty MCQ question answer को पढ़ें। इस वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा और यदि हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्लियर कॉन्सेप्ट पाने के लिए। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू। अपने एग्जाम की ज़ोरदार तरीके से तैयारी करते रहिए।